हेलो दोस्तों, indian_gs में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, SSC MTS का जो एग्ज़ाम 8th May को हुआ था, उसमें पूछे गए सभी शिफ्टों के प्रश्नों को आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पूरा देखें। और जो लोग indian_gs में नए हैं, जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं, वो सब्सक्राइब कर लें। और जिन्हें इसकी पीडीएफ की ज़रूरत हो रीड करने के लिए, वो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो चलिए जानते हैं क्या-क्या प्रश्न पूछे गए थे SSC MTS में। जो लोग एग्ज़ाम दे चुके हैं वो अपना आंसर मैच करें, और जो लोग एग्ज़ाम नहीं दिए हैं, जिनका आने वाले दिनों में एग्ज़ाम है, वो देखें कि कैसा कैसा पैटर्न पूछा जा रहा है, मतलब कैसा कैसा क्वेश्चन एसएससी के द्वारा तैयार किया जा रहा है ये एमटीएस के एग्ज़ाम में। तो चलिए जानते हैं प्रश्नों को। पहला प्रश्न क्या है, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत ये किस देश से लिया गया है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ये आयरलैंड से लिया गया है, जो राज्य के नीति निदेशक तत्व होते हैं, जिसको डीपीएसपी बोला जाता है इंग्लिश में, that means directive principle of state policy, ये आयरलैंड से लिया गया है हमारे देश के संविधान में। अब अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, अगला प्रश्न है मुगलों का पहला नियोजित शहर कौन सा है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो जो मुगलों का जो शहर था पहला नियोजित, वो फतेहपुर सीकरी था, जो कि पहला था ये मुगलों का। और ये जो है मुगल बादशाह अकबर ने 1572 से लेके 1585 ईस्वी के बीच फतेहपुर सीकरी को अपनी राजधानी ये बनाया गया था अकबर के द्वारा। तो इतनी सारी चीज़ें हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, कौन सी शास्त्रीय नृत्य जिसे एका एका हरि हरिया भी कहा जाता है, जिसमें एक ही नर्तक द्वारा कई भूमिकाओं का प्रदर्शन किया जाता है, मतलब कौन सा नृत्य है जिसको एकाहरिया भी कहा जाता है। तो ये जो नृत्य है ये भारतनाट्यम नृत्य है, जिसको एकाहरिया भी कहा जाता है। और इसमें क्या होता है कि एक ही नर्तक जो रहती है वो कई भूमिकाओं का मतलब वो अदा करती है उस डांस में। तो ये इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न क्या है, रविंद्रनाथ टैगोर की पुस्तक जिसका नाम है गल्प गुच्छा किससे संबंधित ये पुस्तक है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो ये जो पुस्तक है इसमें पंचानवे छोटी कहानियों का संग्रह इसमें है, जो कि लोकप्रिय, काफ़ी लोकप्रिय इसमें डाला गया है इस पुस्तक में, जिसमें कहानियों का संग्रह इसमें है, जिसका नाम है गल्प गुच्छा, और ये रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखित ये पुस्तक है, तो ये ध्यान में रखें। अब अगला प्रश्न जानते हैं। अगला प्रश्न है ब्लैक बक नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है, मतलब ये किस राज्य में स्थित है ब्लैक बक नेशनल पार्क, ये पूछा गया था। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ये गुजरात में सिचुएटेड है और गुजरात के भावनगर डिस्ट्रिक्ट में ये सिचुएटेड है, जो कि जिसका नाम है ब्लैक बक नेशनल पार्क। अगला क्वेश्चन क्या है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में साक्षरता दर किस राज्य की सर्वाधिक है, मतलब कौन से स्टेट का जो लिटरेसी रेट है 2011 के जनगणना के अनुसार अगर देखा जाए, सेंसस के अनुसार, वो सबसे अधिक ये पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा केरला। जो केरला राज्य है यहाँ पर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लिटरेसी रेट है, जो कि चौरानवे प्रतिशत है और ये 2011 के डाटा के अनुसार ये बताया जा रहा है। और सबसे कम जो है ये बिहार का था जो कि 63.82 प्रतिशत था। और पूरे भारत का अगर देखा जाए तो ये था चौहत्तर पॉइंट जीरो फोर प्रतिशत लिटरेसी रेट हमारे देश का। और जिसमें पुरुषों का जो है ये बिरासी पॉइंट वन फोर प्रतिशत और महिलाओं का पैंसठ पॉइंट फोर सिक्स प्रतिशत ये था। और ये 2011 के जनगणना के अनुसार ये बताया जा रहा है। तो ये तो पूछा जा चुका है केरला का हाईएस्ट, हो सकता है नेक्स्ट एग्जाम में ये सभी पूछे जाए तो इसे भी ध्यान में रखें। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, गांधी जी ने हरिजन सेवक संघ की स्थापना कब की थी, ये प्रश्न पूछा गया था। तो ये जो है हरिजन सेवक संघ है ये गांधी जी के द्वारा ये स्थापित की गई थी और ये 30 सितंबर 1932 को पुणे में उनके द्वारा स्थापना की गई थी, जिसका नाम था हरिजन सेवक संघ। और यह जो है पहले संगठन का नाम अस्पृश्यता निवारण संघ रखा गया था, जिसे 13 सितंबर 1933 को हरिजन सेवक संघ का नाम दिया गया। मतलब ये पहले जो जिस नाम से बना था उसको चेंज करके ये नाम रखा गया था हरिजन सेवक संघ। और पुराना नाम क्या था, ये था अस्पृश्यता निवारण संघ, क्योंकि ये थोड़ा सुनने में अजीब लगता है कि अस्पृश्यता जो छुआछूत वाला जो नियम होता है, तो उसको सुधार के ये नाम रखा गया था गांधी जी के द्वारा हरिजन सेवक संघ। ये कुछ अच्छा सुनाई देता है कि हरिजन मतलब हरि के लोग। अब जो है इसके प्रथम अध्यक्ष जो है ये उद्योगपति घनश्याम दास बिड़ला थे तथा सचिव जो थे ये अमृतलाल विठल दास ठक्कर थे। तो ये भी याद रखें, हो सकता है अगला एग्जाम में पूछा जाए। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, झारखंड में बीज बोने का त्यौहार कौन सा है, ये पूछा गया था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर जो रोहिणी पर्व है झारखंड में जो मनाया जाता है, ये जो बीज बोने का ये त्यौहार इसको माना जाता है झारखंड में। और जब बीज बोया जाता है कोई फसल का तो उस टाइम ये त्यौहार मनाया जाता है और गीत वगैरह गाए जाते हैं। और जो सरहुल पर्व है झारखंड का, ये झारखंड का सबसे बड़ा त्यौहार है और ये आदिवासियों का त्यौहार है। अगला प्रश्न क्या है, भारत में फाइव जी सेवा की शुरुआत कब हुई थी, ये पूछा गया था। तो ये जो है सबसे पहले एक अक्टूबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली के प्रगति मैदान में इंडिया मोबाइल कांग्रेस के सिक्स्थ एडिशन में इसका उद्घाटन किया था और इसी दिन फाइव जी सेवाओं का मतलब शुरुआत कर दिया गया था हमारे देश में। तो ये डेट याद रखें कब, ये एक अक्टूबर 2022 को शुरू की गई थी फाइव जी सेवाओं को। अब अगला प्रश्न जानते हैं। अगला प्रश्न क्या है, 2022 वुमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप कहाँ पर आयोजित किया गया है? मतलब ये पूछा गया था कि जो 2022 का वुमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप जो था वो कहाँ पर आयोजित किया गया था। तो ये जो है इसका आयोजन स्थल है न्यूजीलैंड में इसका आयोजन किया गया था। और इसमें जो विजेता रहा था, जो विनर रहा था वो ऑस्ट्रेलिया जीता था और उप विजेता सेकेंड विनर जो था ये इंग्लैंड जीता था, जो 2022 का वुमेन्स क्रिकेट वर्ल्ड कप था। और भारत ने महिला एशिया कप 2022 में ये फाइनल में श्रीलंका को आठ विकेट से ये हरा दिया था।
तो इतनी सारी चीज़ें हैं रिलेटेड, उसे भी देख लें। अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, केंद्र ने कौन से तीन राज्यों में कुल तीन ब्लॉक ड्रग पार्कों के निर्माण की सैद्धांतिक मंजूरी मतलब सैद्धांतिक मंजूरी दे दी है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा हिमाचल प्रदेश और गुजरात और आंध्र प्रदेश में ये मंजूरी दे दिया गया था कि तीन ब्लॉक ड्रग पार्क की यहाँ पर बनाने की घोषणा की गई थी। अगला प्रश्न क्या है, which is India's first space mission with human? Bharat का पहला स्पेस मिशन क्या है जिसमें मतलब मानवों को ले जाया जाएगा? तो ये था गगनयान, भारतीय मानवयुक्त अंतरिक्ष यान, ये इसका राइट आंसर होगा। और यही गगनयान जो मिशन है इसमें लोगों को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, किसने कहा था कि अवध एक चेरी के समान है जो एक दिन हमारे मुंह में गिर जाएगा? और लॉर्ड डलहौजी ने किस जगह को चेरी की उपाधि ये दी थी? तो ये जो है ये लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ही ये बोला गया था कि चेरी एक मतलब जो अवध जो राज्य है वो चेरी के समान है जो एक दिन हमारे मुंह में गिर जाएगा, ये बोला गया था लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ये बोला गया था। तो ये पूछा गया था। अगला प्रश्न क्या है, 2011 के अनुसार किस यूनियन टेरिटरी की जनसंख्या सबसे कम ये बताई गई थी? तो ये तो है ये लक्षद्वीप की जो जनसंख्या है ये सबसे कम बताई गई थी और ये 2011 के जनगणना के अनुसार ये डाटा पूछा जा रहा है। तो एक बार ध्यान में रखें, मतलब एक बात ये ध्यान में रख लें कि 2011 का जो जनगणना है उससे रिलेटेड काफ़ी प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो वो एक बार आप रिवाइज कर लें, देख लें कहीं से, ताकि आपका जो कोई भी प्रश्न हो वो छूटे ना। अब आगे जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, खिलजी वंश की स्थाप संस्थापक कौन थे? मतलब खिलजी वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये जो इसका राइट आंसर क्या होगा, जलालुद्दीन खिल फिरोज खिलजी के द्वारा खिलजी वंश की ये स्थापना की गई थी। उसके बाद इसके बाद जो शासक रहा था खिलजी वंश का वो था अलाउद्दीन खिलजी, जो कि शासन किया था बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह तक ये शासन किया था अलाउद्दीन खिलजी। और जो जलालुद्दीन खिलजी जो था ये बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ छियानवे तक ये शासन किया था। अब आगे जानते हैं गुलाम वंश जो है या फिर मामलुक डायनेस्टी जिसको बोलते हैं, ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा यह स्थापित किया गया था और ये जो है बारह सौ छः से बारह सौ दस के बीच ये शासन किया था कुतुबुद्दीन ऐबक जो था। और सैयद वंश जो था ये खिज्र खां था और ये लोदी डायनेस्टी जो है बहलोल लोदी के द्वारा ये मतलब इस डायनेस्टी का पहला जो रूलर था वो बहलोल लोदी था। और तुगलक वंश का पहला रूलर गयासुद्दीन तुगलक, और जिसको संस्थापक भी हम लोग कह सकते हैं। और ये जो है तेरह सौ इक्कीस से लेकर तेरह सौ पच्चीस तक ये शासन किया था जो गयासुद्दीन तुगलक था। तो ये सभी चीज़ें भी आप याद रखें, हो सकता है आने वाले एग्जामों में पूछा जाए।
अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सबसे भारी प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला तत्व कौन सा है जिसका जो परमाणु द्रव्यमान जो है ये 238 AMU बताया जा रहा है। तो ये कौन सा तत्व है सब जो सबसे भारी ये माना जाता है? तो ये जो तत्व है ये यूरेनियम है, जिसका परमाणु क्रमांक जो है, परमाणु संख्या जो है ये बानवे होता है और इसका परमाणु द्रव्यमान 238 AMU होता है। तो ये इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न क्या है, 1986 में भारत के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण किस शास्त्रीय नर्तक को ये दिया गया था? तो ये जो था ये बिरजू महाराज जी को दिया गया था, जो कि एक कथक के डांसर थे और इन्हीं को पद्म विभूषण दिया गया था 1986 में। और ये कौन से घराने से बिलोंग करते हैं? ये कलका बिंदादीन घराना से ये बिलोंग करते हैं, बिंदादीन, ये याद रखें लखनऊ का जो है। अब आगे जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, भीमसेन जोशी किस राज्य से संबंधित है, ये पूछा गया है। तो ये जो है भीमसेन जोशी जो है ये कर्नाटक राज्य से संबंधित है और ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत जो कि ख्याल गायक से रिलेटेड है जो भीमसेन जोशी हैं और इनको पद्मश्री अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ बहत्तर में, पद्म विभूषण भूषण दिया गया था उन्नीस सौ पचासी में और 2009 में इसको भारत रत्न दिया गया है। और इन्हीं का नाम मतलब ये पूछा गया कि ये किस राज्य से संबंधित व्यक्ति हैं। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या है, who has won the most grand slam tournament, मतलब किसके द्वारा ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट ये जीता गया है? तो ये दो व्यक्तियों के द्वारा जीता गया है, पहला है राफेल नडाल और दूसरे हैं नोवाक जोकोविच। ये दोनों के द्वारा जीता गया है, जो कि दोनों 22 टाइटल से ये जीते हैं। अब अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, दिल्ली हाईकोर्ट की स्थापना ये कब की गई थी? तो ये की गई थी इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ में दिल्ली हाईकोर्ट की स्थापना की गई थी। और जो प्रथम हाईकोर्ट जो है हमारे देश में ये कोलकाता हाईकोर्ट था, जो कि एक जुलाई अठारह सौ बासठ में ये अंग्रेज़ों के द्वारा ये स्थापित किया गया था। तो ये भी याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न, विपाशा किस नदी का प्राचीन नाम है, ये पूछा गया था। तो ये विपाशा जो है ये ब्यास नदी का ये प्राचीन नाम है, तो ये याद रखें। और भी नदियां हैं जिसका प्राचीन नाम क्या है और जिसको अभी हम लोग किस नाम से जानते हैं। तो जो सिंधु नदी है ये जो अभी के नदी है जिसका नाम है इंडस, इसको पहले सिंधु के नाम से जाना जाता है। और ये भी ऐसा प्रश्न बन जाता है जो शास्त्रों में कौन से नदी को मेंशन किया गया है, तो इसी नदी को मेंशन किया गया है, सिंधु नदी को, तो ये भी याद रखें। और भी नदियां हैं जैसे कि झेलम नदी को वितासा वितास्ता नदी के नाम से जाना जाता था, ब्यास नदी को विपाशा नदी के नाम से जाना जाता था और सतलज को शत्रु सतुदरी नदी से के नाम से जाना जाता था। ये सभी नदियां हैं जिसको प्राचीन काल में कुछ और नाम से जाना जाता था। तो इन सभी का भी नाम याद रखें, हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछा जाए, काहे कि बहुत सारे शिफ्ट में एग्ज़ाम हो रही है तो क्वेश्चन बनने के बहुत चांसेस है, एक ही क्वेश्चन को बार बार घुमा घुमा के या तो कुछ चेंज करके पूछा जाएगा, तो सारे डायमेंशन को याद रखना काफ़ी ज़रूरी है। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा पुस्तक हर्षवर्धन द्वारा नहीं लिखी गई थी? तो मतलब उसमें ऑप्शन दिया गया होगा, तो ये कौन कौन से पुस्तक जो है ये हर्षवर्धन के द्वारा नहीं लिखी गई थी। तो ये ऑप्शन इसका होगा रत्नावली, नंगानंद, प्रिया प्रिय दर्शिका, ये सभी पुस्तकें जो कि नहीं लिखा गया। तो और ये जो कृष्णदेव राय अमृत मालदेय के ये लेखक थे। अब अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है आर्टिफिशियल स्वीटनर, मतलब ये पूछा गया था कि इनमें से ऑप्शन दिया गया होगा, ये दिया ही गया है कि इनमें से आर्टिफिशियल स्वीटनर ये कौन सा है। तो इसमें ऑप्शन दिया गया ए में ग्लूकोज, बी में दिया गया था सोडियम बेंजोएट, सी में है सेकारिन और डी में दिया गया है लैक्टोमैसिन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। That mean saccharin जो है इसको आर्टिफिशियल स्वीटनर के नाम से ये जाना जाता है। और भी आर्टिफिशियल स्वीटनर्स हैं जिसको जाना जाता है, जैसे कि एस्पार्टेम हो गया और ये सुक्रेलोज हो गया, एसेसुफ्लेम हो गया और ये सेकारिन जो है और ये जाइलिटोल। ये अंग्रेजी में नाम कुछ अजीब है तो इसको एक बार याद कर लें। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, चंगेज खान के नेतृत्व में मंगोलों ने भारत पर कब आक्रमण किया था, ये पूछा गया था। तो ये जो है वर्ष 1221 में मंगोलों के द्वारा आक्रमण किया गया था, जो कि इसके नेतृत्वकर्ता थे ये चंगेज खान के नेतृत्व पे ये आक्रमण किए थे भारत में। अब इसके बारे में जान लेते हैं। जो चंगेज खान था मंगोल साम्राज्य का संस्थापक इसको माना जाता था, मतलब ये मंगोल साम्राज्य का स्थापना किया था और उसने वर्ष दो हज़ार सॉरी बारह सौ इक्कीस ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, प्रसिद्ध अम्बुबाची मेला भारत के किस शहर में प्रत्येक वर्ष ये आयोजित किया जाता है? जो अम्बुबाची मेला है ये हमारे देश में गुवाहाटी में आयोजित किया जाता है और ये असम में सिचुएटेड है गुवाहाटी, और यहीं पर अम्बुबाची मेला प्रत्येक साल ये करवाया जाता है। और ये जो मेला है ये कामाख्या मंदिर में ये आयोजित करवाया जाता है, जो कि हिंदू धर्म का ये वार्षिक मेला है। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, स्टैंड अप इंडिया योजना किससे संबंधित है, ये पूछा गया था। तो ये जो योजना है ये भारत सरकार का एक कार्यक्रम है जिसका आरंभ 5 अप्रैल 2016 को महिलाओं, अनुसूचित जाति या फिर अनुसूचित जनजाति समुदायों के बीच उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए मतलब ये स्टार्ट किया गया था, जो स्टैंड अप इंडिया योजना है।
अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, उदयपुर शहर की स्थापना किसने की थी, ये पूछा गया था। तो ये जो है मेवाड़ की राजधानी उदयपुर की स्थापना पंद्रह सौ उनसठ ईस्वी में महाराणा उदय सिंह के द्वारा ये किया गया था, उदयपुर की स्थापना, जो कि मेवाड़ की ये राजधानी थी। तो ये याद रखें। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य का लिंगानुपात जो है ये सबसे अधिक या फिर सबसे कम था? तो ये जो है केरल का जो लिंगानुपात है वो प्रति हज़ार पुरुषों पर एक हज़ार चौरासी महिलाओं थी महिलाएं, और हरियाणा का जो लिंगानुपात है वो सबसे कम, जो कि एक हज़ार पुरुषों पर आठ सौ सतहत्तर महिलाएं थी। और ये 2011 के जनगणना के अनुसार ये डाटा ये पूछा गया है। तो ये एक बार फिर से मैं बोल देता हूँ कि 2011 का जनगणना का जितना भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसे एक बार पढ़ के जाएं, ताकि एक दो क्वेश्चन आपको मिल ही जाएगा इससे रिलेटेड। अब नेक्स्ट जानते हैं केंद्र शासित प्रदेश दमन दीव में लिंगानुपात जो है ये सबसे कम, जो कि 618 महिलाएं प्रति हज़ार पुरुषों पे थी, और ये भारत में 2011 जनगणना के अनुसार प्रति 1000 पुरुषों पर 943 महिलाएं थी, मतलब पूरे भारत को, को अगर देखा जाए तो पूरे भारत की दृष्टि से। तो ये सभी चीज़ें हैं, इसको ध्यान में देख लें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल महाराष्ट्र राज्य है, मतलब कहाँ कौन सी नदी जो है वो महाराष्ट्र राज्य से निकलती है। तो ये जो नदी है ये गोदावरी नदी, यही निकलती है महाराष्ट्र राज्य से, और महाराष्ट्र राज्य के जो है त्र्यंबकेश्वर से ये नदी निकलती है। अगला प्रश्न क्या है, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए, ये पूछा गया था। तो ये जो न्यूनतम आयु जो होनी चाहिए ये तीस वर्ष होनी चाहिए राज्यसभा का सदस्य होने के लिए, और लोकसभा का सदस्य होने के लिए न्यूनतम उम्र जो है ये पच्चीस वर्ष होना चाहिए, और राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम और उम्र जो है ये पैंतीस वर्ष होना चाहिए, और अगर भारत का प्रधानमंत्री बनना हो तो उसके लिए न्यूनतम उम्र जो है ये पच्चीस वर्ष होना चाहिए, क्योंकि जो प्रधानमंत्री जो बनता है वो लोकसभा से ही चुने जाते हैं। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, जो निमोनिया रोग है वो मानव शरीर के किस अंग को ये प्रभावित करता है। तो ये जो रोग है निमोनिया, ये फेफड़े को प्रभावित करता है, जो हमारे मानव शरीर का जो फेफड़ा होता है उसमें ये प्रभावित करता है, जो कि फेफड़े में सूजन की स्थिति बन जाती है। और निमोनिया का मुख्य रूप है जिसे विषाणु और जीवाणु से ये के संक्रमण से ये फैलता है, तो ये ध्यान में रखें। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, सेरीकल्चर किससे संबंधित है, ये पूछा गया था। तो ये जो सेरीकल्चर है ये रेशम कीट पालन से ये संबंधित है। दैट मीन्स सिल्कवर्म का जो पालन किया जाता है उसमें जो धागा निकाला जाता है सिल्कवर्म से, उसी को बोला जाता है सेरिकल्चर। और भी कल्चर्स हैं जिसको हम याद रखना काफ़ी ज़रूरी हो, हो सकता है नेक्स्ट आने वाले एग्जाम में पूछा जाए। जैसे कि हो गया एपीकल्चर, ये मधुमक्खी पालन से संबंधित है। फ्लोरिकल्चर फूलों की खेती से संबंधित है। हॉर्टिकल्चर सब्जी की खेती से संबंधित है। और पीसी कल्चर जो है ये मछली पालन से संबंधित है। वर्मी कल्चर केंचुआ पालन, विटीकल्चर अंगूर की खेती और फंगी कल्चर जो है ये मशरूम की खेती से रिलेटेड है। तो ये सभी चीज़ों को भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, इनमें से कौन सी जलसंधि भारत और श्रीलंका को विभाजित करती है? तो ये कौन सी जलसंधि है? ये पाक जलडमरू मध्य जो है ये भारत और श्रीलंका को ये अलग करती है। और भी जो जलसंधियाँ हैं उसे भी ध्यान में रखें, जैसे कि मलेशिया तथा इंडोनेशिया को कौन अलग करती है? तो ये मलक्का जल डमरू मध्य जिसको स्ट्रेट बोला जाता है, मलक्का स्ट्रेट जो है ये मलेशिया तथा इंडोनेशिया को अलग करती है। और नेक्स्ट है जावा और बाली को अलग करने वाली जो स्ट्रेट है ये बाली स्ट्रेट है। और पाक जलडमरूमध्य ये भारत और श्रीलंका को, और बेरिंग जलडमरूमध्य जो है ये रूस और संयुक्त राज्य अमेरिका को ये अलग करती है। तो ये सभी चीज़ें भी ध्यान में रखें। जो लोग एग्ज़ाम नहीं दिए हुए हैं उनके लिए खास तौर के तौर पर ये ध्यान रखना है, क्योंकि हो सकता है पूछे जाएंगे। अब नेक्स्ट देखते हैं अगला प्रश्न क्या है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है, ये पूछा गया है। मतलब जो सबसे लार्जेस्ट कंटिनेंट कौन सा है पूरे वर्ल्ड में, तो ये जो कंटिनेंट है ये एशिया महाद्वीप जो है ये विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। और भी जो सात महाद्वीप को टोटल है हमारे मतलब वर्ल्ड में, वो सभी हैं एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया, ये सभी महाद्वीप है। और अगर ऐसा पूछा जाए मान लो अगर नेक्स्ट एग्जाम में कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, तो ये प्रशांत महासागर है, जिसको इंग्लिश में पैसिफिक ओशियन बोला जाता है। तो ये सभी भी चीज़ें ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में ये मेंशन किया हुआ है, ये प्रश्न पूछा गया है। तो ये जो है आर्टिकल नंबर 26 में ये मेंशन किया हुआ है कि धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की इसमें स्वतंत्रता प्रदान की गई है। और भी आर्टिकल्स हैं जैसे कि धार्मिक की स्वतंत्रता का अधिकार जो है ये हमारे संविधान में अनुच्छेद 25 से लेकर अनुच्छेद 28 तक ये मेंशन किया हुआ है। अब इन सभी आर्टिकलों को भी जानना काफ़ी आवश्यक है। तो नेक्स्ट आर्टिकल है अनुच्छेद 25, इसमें क्या मेंशन किया हुआ है कि धर्म का जो प्रचार करने का जो इसमें मेंशन किया हुआ है, कोई भी आदमी जो है वो अपना धर्म का प्रचार प्रसार ये कर सकता है। नेक्स्ट है अनुच्छेद नंबर 26, इसमें क्या मेंशन किया हुआ है कि धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता इसमें इस बारे में मेंशन किया गया है। अगला आर्टिकल है आर्टिकल नंबर 27, इसमें क्या मेंशन किया हुआ है, किसी विशेष धर्म के संप्रवर्तक के लिए करों का भुगतान करने की स्वतंत्रता। अगर मान लो कोई अगर धर्म को प्रमोट कर रहा है, उसमें पैसा दान दे रहा है, तो उसमें उसमें कुछ टैक्स में उसमें को छूट दी जाएगी, ये मेंशन किया हुआ है आर्टिकल नंबर 27 में। अगला अनुच्छेद में क्या मेंशन किया हुआ है, अनुच्छेद नंबर 28 में धार्मिक शिक्षा में भाग लेने की स्वतंत्रता, ये मेंशन किया हुआ है कि अगर कहीं धर्म का जो प्रवचन चल रहा है तो उसमें कोई भी व्यक्ति जाके पार्टिसिपेट कर सकता है, भाग ले सकता है, सुन सकता है उन सभी चीज़ों को। तो ये सभी हमारे संविधान में मेंशन किए हुए हैं और ये मौलिक अधिकार के ये सभी पार्ट हैं, तो ये इन सभी को जानना काफ़ी ज़रूरी है। अब नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, सातवाहन वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक कौन था, ये पूछा गया था। तो ये जो गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी जो है, ये सातवाहन वंश का सबसे महान शासक ये माना जाता था। और ये सातवाहन वंश जो है इसकी स्थापना 230 से 60 ईसा पूर्व के बीच ये राजा सिमुक के द्वारा किया गया था। तो ये भी ध्यान रखें, जो सातवाहन डायनेस्टी है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो ये राजा सिमुक के द्वारा की गई थी। और प्रतिष्ठान सातवाहन वंश की राजधानी जो है ये रही है, प्रतिष्ठान ये जगह का नाम है, इसकी राजधानी रही है। और यह जो है महाराष्ट्र के औरंगाबाद ज़िले में सिचुएटेड है। और सातवाहन साम्राज्य जो है इसका राज्य की भाषा जो है ये प्राकृत थी और इसकी जो लिपि थी वो ब्राह्मी लिपि यहाँ पर यूज किए जाते थे। तो ये सभी चीज़ें हैं जो सातवाहन डायनेस्टी से रिलेटेड हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, फुटबॉल में कितने खिलाड़ी होते हैं, ये प्रश्न पूछा गया। तो फुटबॉल का जो खेल होता है उसमें एक पक्ष में जो खिलाड़ियों की संख्या होती है ये ग्यारह होती है। अगर दोनों पक्षों की बात करें तो ग्यारह ग्यारह मिला के बाईस खिलाड़ी टोटल फुटबॉल में खेले जाते हैं। अब इनसे रिलेटेड पूछा ही गया तो और भी जान लेते हैं कि और भी बाकी जो गेम्स है उसमें कितने खिलाड़ियाँ होता हैं। तो जैसे कि बेसबॉल गेम है इसमें नौ खिलाड़ियाँ होती है, हॉकी में ग्यारह, वही भी एक पक्ष का इसमें बात किया जा रहा है, दोनों पक्ष को मिला लिया जाए तो इसमें दो से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, आपको मिल जाएगा, प्राप्त हो जाएगा डाटा। नेक्स्ट गेम है नेटबॉल है जो कि इसमें सात होते हैं, और वाटर पोलो इसमें सात, खो खो नौ, कबड्डी सात। ये ध्यान में रखें कि ये एक साइड का खिलाड़ी का बात हो रहा है, अगर दोनों साइड के खिलाड़ी को ऐड किया जाए तो इससे दुगुना होगा। नेक्स्ट है टेनिस में एक या फिर दो, क्रिकेट में ग्यारह, पोलो में चार, और है रग्बी फुटबॉल में पंद्रह, एक साइड में पंद्रह, दूसरी साइड में पंद्रह, बास्केटबॉल में पाँच, बॉक्सिंग में एक, और लॉन टेनिस में एक या फिर दो, चेस में दो, फुटबॉल में ग्यारह, वॉलीबॉल छः, और टेबल टेनिस में एक या फिर दो। तो ये सभी हैं जो प्लेयर्स होते हैं विभिन्न विभिन्न खेलों के।
अब नेक्स्ट प्रश्न क्या पूछा गया था, इनमें से कौन सा राजस्थान का प्रसिद्ध लोक नृत्य है, ये पूछा गया था। उसमें ऑप्शन दिए गए होंगे, तो उसमें एक ऑप्शन जो था ये कालबेलिया, ये राजस्थान का लोक नृत्य है और यहाँ पर डांस किए जाते हैं, इसको कालबेलिया बोला जाता है। और भी लोक नृत्य हैं राजस्थान के, जैसे कि घूमर हो गया, गेर हो गया, चारी हो गया, गिनाद, झुल झुल्लन, लीला, भवई, कच्छी, घोड़ी, ये सभी राजस्थान के लोक नृत्य हैं। अब अगला प्रश्न जानते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, तो ये प्रश्न है सती प्रथा का अंत कब हुआ था, ये पूछा गया था। इसमें सती प्रथा में क्या होता था, अगर मान लीजिए कोई स्त्री पुरुष है, मतलब हस्बैंड वाइफ हो, तो अगर उसमें अगर हस्बैंड मर जाता है तो वाइफ को भी हस्बैंड के चिता में जाके जलना पड़ता था, इसी को सती प्रथा बोला जाता था। तो इसका अंत कब किया गया था, तो इसका अंत जो किया गया था ये चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस में इसका अंत किया गया था। और ये जो है भारतीय समाज सुधारक जिनका नाम है राजा राम मोहन राय के कहने पर, मतलब इनके प्रेशर पे लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा ये कानून लाया गया कि अब से सती प्रथा अंत किया जा रहा है और इसको अंत किया गया था चार दिसंबर अठारह सौ उनतीस में। तो ये ईयर याद रखें और ये नाम भी याद रखें कि ये किन के द्वारा ख़त्म किया गया था, ये दोनों व्यक्तियों का नाम। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, केलुचरण महापात्र किस शास्त्रीय नृत्य शैली से संबंधित हैं? जो केलुचरण महापात्र जी हैं इनका कौन से शास्त्रीय नृत्य से ये रिलेट रहते हैं? तो ये ओडिसी नृत्य से ये संबंधित है, जो कि उड़ीसा से पद्म विभूषण प्राप्त करने वाले ये पहली पहले व्यक्ति थे। और भी नर्तक हैं जो उड़ीसा से रिलेटेड हैं, जैसे कि सुजाता महापात्र, केलुचरण महापात्र, रतिकांत महापात्र और गंगाधर प्रधान, ये सभी उड़ीसा के नर्तक हैं, तो इसे भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, किस प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी को कैप्टन कुल के नाम से ये जाना जाता है, ये पूछा गया है। तो ये महेंद्र सिंह धोनी जी को जाना जाता है कैप्टन कुल के नाम से। और भी खिलाड़ियां हैं जिनके उपनाम हैं, उसे भी देख लें ताकि हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछे जाएंगे ये प्रश्न। तो देख लेते हैं, रोहित शर्मा को हिट नेम के नाम से जाना जाता है, विराट कोहली को रन मशीन या फिर चीकू के नाम से जाना जाता है, लिएंडर पेस को पॉकेट डायनेमो के नाम से जाना जाता है और है हरभजन सिंह को टर्बनेटर के नाम से जाना जाता है और ये भूपति जी को इंडियन एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। और भी हैं, इसे भी देख लेते हैं, जैसे कि शिखर धवन को गब्बर बोला जाता है और हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस बोला जाता है। ये पूछा गया प्रश्न है कि ढींग एक्सप्रेस किसको बोला जाता है, तो ये हिमा दास को बोला जाता है। नेक्स्ट है अनिल कुंबले जी को जंबो बोला जाता है, राहुल द्रविड़ को द वाल बोला जाता है और जवागल श्रीनाथ जी को मैसूर एक्सप्रेस बोला जाता है, वीरेंद्र सहवाग को मुल्तान का सुल्तान या फिर नजफगढ़ का नवाब इसको बोला जाता है और महेंद्र सिंह धोनी को माही भी बोला जाता है और कैप्टन कूल भी बोला जाता है। और भी खिलाड़ियाँ हैं जैसे कि सचिन तेंदुलकर को मास्टर ब्लास्टर बोला जाता है, मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर बोला जाता है, पीटी उषा को उड़न परी या फिर पायली एक्सप्रेस बोला जाता है और सौरभ गांगुली जी को दादा बोला जाता है और मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख बोला जाता है, शोएब अख्तर को रावलपिंडी एक्सप्रेस बोला जाता है। तो ये सभी का नाम एक बार याद रखें जो लोग एग्ज़ाम नहीं दिए हैं और जो दे भी चुके हैं, जिनको नहीं याद है वो भी ध्यान में रखें इन सभी का नाम। हो सकता है आने वाले एग्ज़ामों में कोई भी एग्ज़ाम हो, एसएससी, रेलवे वगैरह, उनमें पूछा जाए। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, 2022 तक सबसे ज़्यादा ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाला भारतीय कौन है? तो ये ए आर रहमान जी हैं, इनके मतलब ये सबसे ज़्यादा ऑस्कर अवार्ड प्राप्त किए थे 2022 तक। और ये जो है किसके लिए ये प्राप्त किए थे, इनका मतलब एक फिल्म था जिसका नाम था स्लम डॉग मिलियनेयर में इनके द्वारा जय हो नामक गाना ये गाया गया था, उसी में इनको दो दो ऑस्कर अवार्ड इनको दिया गया था। जो कि ये फिल्म जो है ये 2018 में ये रिलीज़ की गई थी, जो कि ब्रिटिश मूल की एक फिल्म थी ये, और इन्हीं को दो दो ऑस्कर अवार्ड मिला था। तो यही प्रश्न पूछा गया था। और ये जो है ऑस्कर जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे हमारे देश के, ये थे भानु अथैया जी थे जो पहले ऑस्कर जीते थे और ये उन्नीस सौ तिरासी में इनके द्वारा जीता गया था, जो फिल्म गांधी के लिए सर्वश्रेष्ठ कॉस्ट्यूम डिजाइनर का पुरस्कार इनको दिया गया था। तो ये भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, फ्रीडम इन एग्जाइल किसकी आत्मकथा है ये पूछा गया था। तो ये जो है दलाई लामा जी की ये आत्मकथा है जिसका नाम है फ्रीडम इन एग्जाइल और यह पुस्तक जो है हार्पर सैन फ्रांसिस्को द्वारा 1 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को प्रकाशित की गई थी, जो कि दलाई लामा ने अट्ठा उन्नीस सौ नवासी में इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो ये भी ध्यान में रखें। और भी बुक्स हैं जिनका ऑथर क्या है, नेल्सन मंडेला के द्वारा जो बुक लिखे गए थे वो बुक थे लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम और है कन्वर्सेशन विथ माई सेल्फ, ये सभी बुक नेल्सन मंडेला के द्वारा लिखे गए थे। और शशि थरूर के द्वारा जो बुक लिखे गए हैं ये हैं द पैराडॉक्सिकल प्राइम मिनिस्टर और नेक्स्ट अगला बुक है why I am a Hindu, ये सभी बुक जो है शशि थरूर के बुक के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट बुक है ए पी जे अब्दुल कलाम जी के द्वारा कौन कौन से बुक लिखे गए हैं, ये लिखा गया है इंडिया 2020 और ignited minds wing of the fires, ये सभी ए पी जे अब्दुल कलाम के द्वारा लिखे गए बुक्स है। तो ये सभी को भी ध्यान में रखें।
अब अगला प्रश्न जानते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, who interprets the constitution of India, मतलब हमारे देश का जो संविधान है उस संविधान को किसके द्वारा इंटरप्रेट किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? The Supreme Court of India, मतलब जो सुप्रीम कोर्ट है हमारे देश का उसके द्वारा जो संविधान है उसको इंटरप्रेट किया जाता है और ये इसका कानूनी अंतिम अधिकार ये माना जाता है। मतलब कोई भी अगर कानून भी पास होता है लोकसभा राज्यसभा से तो लास्ट में अगर सुप्रीम कोर्ट अगर डिसाइड कर दिया कि ये कानून गलत है तो वो पास नहीं किया जाता है, मतलब वो कानून नहीं बन पाता है। तो ये सभी चीज़ें हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं, name the circuit component that is use to start a और stop the flow of content current in a circuit. मतलब अगर कोई परिपथ में विद्युत अगर प्रवाहित हो रहा है तो उसको कौन सा चीज़ का यूज किया जाता है जिसमें उसको रोका जाए और फिर छोड़ दिया जाए, मतलब प्रवाहित होने दिया जाए। तो इसमें जो स्विच लगा रहता है इसका काम होता है विद्युत परिपथ को रोकना और जो करंट फ्लो हो रहा है उसको जाने देना। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है, 1905 में बंगाल विभाजन का अधिकारी कारण क्या था, मतलब इसका मेन कारण क्या था बंगाल विभाजन का? तो इसका मेन कारण था इसमें कि बंगाल में प्रशासनिक सुधार करना था। ब्रिटिशों के अकॉर्डिंग ऐसा लगता था कि बंगाल में कुछ ठीक नहीं चल रहा है, तो उसी के कारण बंगाल का विभाजन ये तय किया गया था और ये 1905 में बंगाल का विभाजन किया गया था। और उस टाइम जो तत्कालिक वायसराय थे वो लॉर्ड कर्जन थे और इन्हीं के द्वारा बंगाल विभाजन की एक घोषणा की गई थी और बंगाल विभाजित कर दिया गया था। तो ये भी याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है, the function of sorting, packaging and distributing materials inside a cell is perform by, मतलब एक कोशिका के अंदर सामग्री को छांटने, पैक करने और वितरित करने का कार्य किसके द्वारा ये किया जाता है? तो ये किया जाता है गोल्जी एपरेटस के द्वारा ये काम किया जाता है और ये इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, what is the main material constituent of continental mass, मतलब महाद्वीपीय सहित मुख्य रूप से किन खनिजों से ये बना हुआ है? तो इसमें ऑप्शन मतलब राइट आंसर जो होगा ये होगा सिलिकॉन, सिलिका और एल्यूमिनियम से ये बना हुआ जो है जो महाद्वीपीय का मुख्य भाग है। और इसी को क्या बोला जाता है, सियाल भी कहा जाता है, क्योंकि ये सिलिकॉन और एल्यूमिनियम से बना हुआ ये माना जाता है। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है, महाराजा सवाई जयसिंह, जिसको जयसिंह सेकेंड भी बोला जाता है, ने किस शहर की स्थापना की गई थी? तो इनके द्वारा जो शहर की स्थापना की गई थी वो थी जयपुर शहर की स्थापना की गई थी और उन्होंने मुगल सम्राट औरंगजेब के द्वारा सपा सवाई की मतलब उपाधि ये दिया गया था। ये पूछा जा सकता है कि सवाई की उपाधि जयसिंह सेकेंड को किनके द्वारा दिया गया था, तो ये औरंगजेब के द्वारा दिया गया था। और नेक्स्ट है बहादुर शाह सॉरी बहादुर मोहम्मद शाह ने इनको सरमद ए राजा ए हिंद की उपाधि दी थी, तो ये भी याद रखें।
अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है आई टू you to को किस नाम से जाना जाता है? जो आई टू you to ये संगठन है इसको किस नाम से जाना जाता है, मतलब इसमें कौन कौन से देश शामिल है? इसको पश्चिम एशियाई क्वाड के नाम से भी जाना जाता है और इसमें जो शामिल देश है ये है भारत, इजराइल, संयुक्त अरब अमीरात और संयुक्त राज्य अमेरिका। ये टोटल चार देश इसमें शामिल है और ये एक संगठन है, मतलब चार देशों का संगठन है जिसको आई टू you to बोला जाता है। दैट मीन्स इंडिया, इजराइल, संयुक्त अरब अमीरात और यूएसए, ये टोटल चार देश हैं। अब नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में गरीबी का आकलन कर, किसके द्वारा ये किया जाता है? तो ये किया जाता है नीति आयोग की टास्क फोर्स के फोर्स के द्वारा भारत में जो है गरीबी का आकलन ये किया जाता है। अगला प्रश्न है, 2011 के जनगणना के अनुसार दूसरा सबसे बड़ा अल्पसंख्यक समुदाय ये कौन सा है, ऐसा पूछा गया था। तो ये जो है ईसाई समुदाय जो है, जो क्रिश्चियन लोग हैं, ये दूसरा सबसे बड़ा अल्पसंख्यक समुदाय है हमारे देश में, जो कि इन लोगों की जो संख्या है ये पूरे पूरों का ये 2.3 प्रतिशत है। और पहला सबसे अल्पसंख्यक समुदाय जो है ये मुस्लिमों की है, जो कि 14.2 प्रतिशत है। उसके बाद तीसरा अगर देखा जाए तो ये सिखों की है एक वन पॉइंट सेवन प्रतिशत, उसके बाद बौद्ध की ज़ीरो पॉइंट सेवन प्रतिशत, जैन की है ज़ीरो पॉइंट फोर प्रतिशत और फारसी का है पारसी का ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स प्रतिशत। तो ये सभी चीज़ें हैं जो पूछे जा सकते हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं, अगला प्रश्न है, भारत में किसने वर्ष के अंतराल पर जनगणना ये की जाती है, मतलब कितने वर्ष के अंतराल में भारत में जनगणना की जाती है? तो ये टोटल मतलब दस वर्षों वर्षों के बीच ये जनगणना होता है, मतलब प्रत्येक दस साल के बाद जनगणना की जाती है। अब इसी से रिलेटेड और भी प्रश्न बन सकते हैं, उन्हें भी देख लेते हैं। तो भारत में अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में लॉर्ड मेयो के शासनकाल में पहली जनगणना ये करवाई गई थी। और भारत में पहली आधिकारिक जनगणना, मतलब आधिकारिक तौर पे जो जनगणना करवाई गई थी, ये अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में लॉर्ड रिपन के शासनकाल में ये किया गया था। और अगर स्वतंत्र भारत की पूछें कि स्वतंत्र भारत के बाद मतलब कब जन जनगणना करवाई गई थी, तो ये उन्नीस सौ इक्यावन में ये पहली जनगणना करवाई गई थी, जब भारत स्वतंत्र हुआ था उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद। तो ये सभी चीज़ें हैं जो रिलेटेड हैं। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में ह्वेनसांग ने पल्लवों की राजधानी राजधानी जो है कांचीपुरम का ये भ्रमण किया गया था, ये ह्वेनसांग के द्वारा। तो ये नरसिंह वर्मन प्रथम के शासनकाल के दौरान ह्वेनसांग जो है ये कांचीपुरम का भ्रमण किए थे, तो ये ध्यान रखें। और पल्लवन पल्लव वंश के जो संस्थापक थे सिंह विष्णु जी थे। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नेशनल अप्रेंटिसशिप मेला कहाँ पर मतलब ये मेला जो है ये कितने ज़िलों में ये किया गया था इसका आयोजन। तो ये जो मेला है इसका आयोजन टोटल एक सौ संतानवे ज़िलों में ये किया गया था और ये 25 राज्यों के ज़िले थे जो किया गया था। और इसका आयोजन जो है ये 12 दिसंबर 2022 को ये किया गया था और कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा ये मेला आयोजित करवाया गया था। तो ये भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जल निकाय जो है ये अंडमान और निकोबार को अलग करता है। तो ये जो है टेन डिग्री चैनल जो है वो वो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को ये अलग करने वाला ये जल निकाय है। नेक्स्ट है नाइन डिग्री चैनल जो है ये लक्षद्वीप और मिनिकॉय को अलग करता है और एट डिग्री चैनल जो है ये मिनिकॉय और मालदीव को अलग करता है। तो ये सभी चीज़ें भी ध्यान में रखें, हो सकता है आने वाले एग्जाम में पूछा जाएगा। अगला प्रश्न है, गेहूं की खेती के लिए सबसे ऊंची मतलब अच्छी मिट्टी कौन सी होती है, ये पूछा गया था। तो इसमें जो अच्छी मिट्टी जो होती है ये दोमट मिट्टी, जिसको क्ले मिट्टी भी बोला जाता है, क्ले सॉइल, ये अच्छी होती है ये गेहूं के उत्पादन के लिए। अगर ऐसी मिट्टी अगर जहाँ रहती है वहाँ पर गेहूं का पैदावार जो होता है वो अच्छा होता है और अगर वो मिट्टी नहीं रही तो उसका पैदावार थोड़ा घट जाता है। अगला प्रश्न क्या पूछा गया है, उस्ताद अलाउद्दीन खां किस वाद्य यंत्र से ये संबंधित थे? तो ये सरोद वादक थे जो उस्ताद अलाउद्दीन खां जो थे, और इनको उन्नीस सौ अंठावन में पद्म भूषण और उन्नीस सौ इकहत्तर में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। तो यही पूछा गया है कि ये किस यंत्र से, वाद्य यंत्र से रिलेटेड है। अगला प्रश्न क्या है, English education act 1835 was based on report of which commission, मतलब ये जो एक्ट है वो किस रिपोर्ट पर आधारित था? तो ये मैकाले का जो माइन्यूट रिपोर्ट था इस पर आधारित था, जो इंग्लिश एजुकेशन एक्ट 1835 था। तो ये याद रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं, भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड बीसीसीआई की स्थापना ये कब की गई थी? तो इसकी स्थापना जो है ये दिसंबर 1928 में ये की गई थी। और अभी इसके जो प्रेजेंट में सचिव जो है ये जैसा है, जो कि ऐसा मतलब शायद ये अमित शाह के बेटे हैं जैसा जो। और बीसीसीआई का जो मुख्यालय है ये मुंबई में सिचुएटेड है। और इसमें 1928 में R E Grant Gowan BCCI के जो पहले अध्यक्ष थे और अभी के अध्यक्ष जो हैं ये रोजर बिन्नी और उपाध्यक्ष हैं राजीव शुक्ला जी अभी के प्रेजेंट के उपाध्यक्ष हैं। तो ये सभी चीज़ें भी ध्यान में रखें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेता है? मतलब कौन कौन जो होते हैं जो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं ले सकते हैं? तो ये जो है सांसद के जो मनोनीत सदस्य होते हैं और जो राज्य विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य या फिर मनोनीत सदस्य जो भी होते हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं ले सकते हैं। अब कौन कौन जो हैं वो जो भाग ले सकते हैं, तो ये सांसद के दोनों सदन सदनों के निर्वाचित सदस्य भाग ले सकते हैं और राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भी इसमें भाग ले सकते हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। तो ये भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है, राउत नाच किस राज्य का लोक नृत्य है? तो ये जो राउत नाच है ये छत्तीसगढ़ के आदिवासियों के द्वारा ये नाचा जाता है, जिसका नाम है राउत नाच। और ये जो नृत्य है ये दीपावली त्यौहार के बाद देव उत्थानी एकादशी के दौरान ये किया जाता है, जो राउत नाच है। और इसका जो मुख्य रूप है ये अधु यदुवंशियों के द्वारा ये नृत्य किया जाता है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो रिलेटेड है। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न क्या पूछा गया था, प्रसिद्ध सांस्कृतिक स्थल रानी की वाव किस नदी के किनारे ये स्थित है, ये पूछा गया है। तो ये जो रानी की वाव जो है ये सरस्वती नदी के किनारे ये सिचुएटेड है और ये गुजरात राज्य के पाटन में स्थित प्रसिद्ध बावड़ी मतलब सीढ़ीदार कुआं वाला ये एक जगह है। और ये जो रानी की वाव जो है ये इसकी जो चित्र है ये सौ रुपये के नोट में ये दर्शाया गया है रानी की वाव को। और इसको 22 जून 2014 को यूनेस्को का विश्व विरासत स्थल में ये शामिल किया गया था। अब नेक्स्ट जानते हैं, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं शामिल है, ये पूछा गया था। तो इसमें जो टोटल भाषाओं हैं ये 22 भाषाओं को शामिल किया गया है आठवीं अनुसूची में, जिसमें से जो भाषाएं हैं ये हैं असमिया, बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथिली और डोगरी। तो ये टोटल 22 भाषाएं हैं जो हमारे संविधान के आठवीं अनुसूची में शामिल की गई है। तो इन भाषाओं को भी ध्यान में रखें, हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड पूछे जाएं, जैसे कि ऑप्शन दिया रहेगा और कोई अलग भाषा डाल दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है, तो ये वैसा क्वेश्चन बन सकता है। अब इससे जान लेते हैं जो प्रारंभ में चौदह भाषाएं हमारे संविधान में थे, जो आठवीं अनुसूची था, और बाद में इसको जोड़ जोड़ के बाईस भाषाएं कर दिया गया है। तो ये जो है उन्नीस सौ सड़सठ में जो है ये इक्कीसवें संविधान संशोधन करके सिंधी भाषा को जोड़ा गया था और उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवें संविधान संशोधन करके कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को जोड़ा गया और 2003 में बानवेवां संविधान संशोधन करके ये बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को जोड़ा गया। तो ये सभी चीज़ों को भी ध्यान में रखें, इनसे भी प्रश्न बन सकते हैं। नेक्स्ट है, वर्तमान में जो हमारे मतलब देश में जो शास्त्रीय भाषाएं जो कि ये आठवीं अनुसूची में ये डाले गए हैं, ये कौन-कौन सी भाषाएं हैं, मतलब शास्त्रीय भाषा, ये भी ध्यान में रखें कि क्या पूछा जा रहा है कि शास्त्रीय भाषाएं का दर्जा दिया गया है। तो ये कौन-कौन सी भाषाएं हैं, ये है तमिल है जिसको 2004 में दर्जा दिया गया था, संस्कृत को 2005 में, कन्नड़ को 2008 में, तेलुगु 2008 में और मलयालम को 2013 में और उड़िया को 2014 में ये दर्जा दिया गया है शास्त्रीय भाषा का दर्जा। तो ये भी ध्यान में रखें। और ये आठवीं अनुसूची में ये छह भाषाओं को ये जोड़ा गया है।
अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के समक्ष शपथ ग्रहण ये करता है? तो ये आर्टिकल नंबर 60 that means अनुच्छेद सात में ये साठ में ये राष्ट्रपति के द्वारा ये शपथ लिया जाता है और ये मुख्य न्यायाधीश के सामने राष्ट्रपति जी अपना शपथ लेते हैं। तो ये भी ध्यान में रखें कि राष्ट्रपति किसको मतलब अपना शपथ ग्रहण किसके सामने लेते हैं, तो ये मुख्य न्यायाधीश जो सुप्रीम कोर्ट कोर्ट का जो जज होता है उसके सामने ये शपथ लेते हैं, that means CJI के सामने। अगला प्रश्न है, नवरेह त्यौहार कहाँ पर मनाया जाता है, ये पूछा गया था। तो ये जो त्यौहार है ये जम्मू और कश्मीर में ये मनाया जाता है और ये जो है चैत्र that means अप्रैल या मार्च अप्रैल महीने का पहला दिन जो कि इसमें नवरेह या फिर कश्मीरी नववर्ष के रूप में इसको मनाया जाता है। और पारसी नववर्ष जो है जिसे नवरोज़ के रूप में भी जाना जाता है, इसको ईरानी कैलेंडर की शुरुआती का चिन्ह के लिए ये मनाया जाता है जो नवरोज़ त्यौहार होता है। और भारत में नवरोज़ उत्सव जो है ये शुरुआत जो है इसका बलबन के द्वारा ये किया गया था, तो ये भी ध्यान में रखें। अब नेक्स्ट जानते हैं अगला प्रश्न क्या है, रोजर फेडरर का संबंध किस खेल से है? तो ये जो है टेनिस के खिलाड़ी हैं जो रोजर फेडरर जी हैं और ये स्विट्जरलैंड के निवासी हैं, तो ये भी ध्यान में रखें। अगला प्रश्न है, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब हुआ था, ये पूछा गया था। तो इसका जो स्थापना है ये 6 अक्टूबर अठारह सौ उनचालीस में इसकी स्थापना की गई थी, जो कि देवेंद्रनाथ ठाकुर जी के द्वारा कलकत्ता में इसकी स्थापना की गई थी। और इसका मेन उद्देश्य ये था कि धार्मिक विषयों पर चिंतन तथा उपनिषदों के सार का प्रसार करना इसका मेन उद्देश्य था, तो ये भी ध्यान में रखें। अगला अब देखते हैं कि और भी जितने भी संगठन हैं और उसके संस्थापक जो हैं उन सभी को भी जानना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि इसमें तो ये पूछा जा चुका है कि तत्वबोधिनी सभा का स्थापना किसके द्वारा मतलब कब किया गया था, तो हो सकता है नेक्स्ट एग्जाम में इन सभी से भी रिलेटेड प्रश्न हो सकते हैं। आत्मीय सभा जो है ये राजा राम मोहन राय जी के द्वारा स्थापित किया गया था और ये 1815 में इसकी स्थापना की गई थी। और नेक्स्ट है आर्य समाज जो है ये स्वामी दयानंद सरस्वती के जी के द्वारा 1875 में इसकी स्थापना की गई थी। एशियाटिक सोसाइटी जो कि विलियम जोन्स के द्वारा स्थापित की गई थी। तत्वबोधिनी सभा ये देवेंद्रनाथ टैगोर के द्वारा और प्रार्थना समाज जो है ये डॉक्टर अमृत आत्माराम पांडुरंग जी के द्वारा ये स्थापित की गई थी और ये अठारह सौ सड़सठ में स्थापित की गई थी। नेक्स्ट है फॉरवर्ड ब्लॉक जो है ये सुभाष सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा उन्नीस सौ उनचालीस में और मुस्लिम लीग का जो स्थापना किया गया था ये आगा खां और सलीम उल्लाह खां जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी और ये 1906 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है रामकृष्ण मिशन की जो स्थापना है ये स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा अठारह सौ संतानवे में इसकी स्थापना की गई थी।
ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है पिछले के एग्जामों में। अगला है सत्य शोधक समाज जो है ये ज्योतिबा फुले के द्वारा स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है servant of the India society की स्थापना ये गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा यह स्थापित किया गया था 1905 में। तो इन सभी जित-, जितने भी संगठन हैं और संस्थापक हैं वो भी ध्यान में रखें। तो ये था दोस्तों एसएससी के द्वारा जो कुछ 8th May के जितने भी क्वेश्चन पूछे गए थे SSC mts में वो मैंने डिस्कस कर दिया हूँ। और इसका जो पहले का वीडियो जो नहीं देखे हैं वो भी देख लें, क्योंकि उसमें भी काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है और काफ़ी चीज़ों को मतलब एक्स्ट्रा बताया गया है। इसमें जो प्रश्न जो रहते हैं उसका आंसर के भी अलावा आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को मिलेगी। तो वीडियो को अच्छे से देखें, पूरा देखें और एक बार पीडीएफ को ज़रूर रीड कर लें एग्ज़ाम से पहले, ताकि आपको काफ़ी हेल्पफुल होगी। और ये टेलीग्राम का मतलब ये पीडीएफ जो है ये कहाँ पर मिलेगी, आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिलेगी, तो वहाँ पर आप ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो thank you दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं indian_gs को वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इसी से हमें मोटिवेशन मिलता है कि वीडियो को रेगुलर अपलोड करना वगैरह वगैरह चीज़ें। तो thank you दोस्तों।